हेलो Goenkans, आज की हिंदी की कक्षा में आपका विषय है मिनी का ईमेल। आपकी पाठ्यपुस्तक गुंजन हिंदी पाठमाला दो से हम पढ़ेंगे पाठ नौ, मिनी का ईमेल, पेज नंबर सिक्सटी टू, पृष्ठ संख्या बासठ से। बच्चों, इस कहानी में आप पढ़ेंगे एक छोटी सी लड़की चंदा मामा को अपने घर खाने का बुलावा भेजना चाहती है, जिसके लिए वो वह उन्हें कंप्यूटर से ईमेल लिखवाना चाहती है। आइए हम इस कहानी को पढ़ते हैं। मिनी एक छोटी सी लड़की का नाम था। उसने अपनी नानी जी से चांद की कहानी सुनाने को कहा। नानी जी ने चांद की कहानी सुनाई। मिनी को कहानी बहुत अच्छी लगी। रात को उसने खिड़की के बाहर देखा। चमकते हुए चांद को देखकर वह उससे बातें करना चाहती थी। उसने सोचा कि वह चुनमुन भैया से कंप्यूटर पर ईमेल भेजने को कहेगी। यानी चुनमुन भैया से वो क्या करना चाहती थी? कंप्यूटर से ईमेल लिखवाना चाहती थी और चांद के नाम भेजना चाहती थी। भैया से चांद के नाम एक पत्र लिखवाएगी। वह चंदा मामा को अपने घर खाने का बुलावा भेजना चाहती थी। अगले दिन जैसे ही सूरज दादा निकले, वह उठ गई। उसने जल्दी जल्दी सब तैयारी कर ली। मिनी ने भैया की मदद से पहले कागज़ पर पत्र लिखा। वह चुनमुन भैया से कंप्यूटर पर पत्र टाइप करवाना चाहती थी। तब तक सूरज दादा बादलों के पीछे छिप गए थे। थोड़ी देर में बारिश होने लगी। तेज़ हवा और बारिश से तार टूट गए। इंटरनेट काम नहीं कर रहा था। बेचारी मिनी का ईमेल जा ही नहीं सका। वह कंप्यूटर में ही है। अब मिनी उदास बैठी बारिश बंद होने का इंतज़ार कर रही है। तो बच्चों, आपने इस कहानी में क्या पढ़ा कि मिनी जो है ईमेल कंप्यूटर के द्वारा लिखवाना चाहती है चांद को। तो आप अपने आप से एक सवाल करेंगे, क्या चांद तक कोई ईमेल पहुंच सकता है या नहीं? दूसरी बात, जब कोई दूर हो उससे आप कैसे बात करते हैं? पहले ज़माने में हम पत्र लिखकर एक दूसरे के दिल की बात एक दूसरे को पहुंचाते थे। आज के ज़माने में हम व्हाट्सएप के थ्रू, ईमेल के थ्रू एक दूसरे को अपने दिल की बात पहुंचाते हैं। पहले जो दूर रहते थे उन तक अपनी बात कैसे पहुंचाते थे बच्चों हम? उन तक हम अपनी बात पहुंचाते थे पत्र के द्वारा। अच्छा बच्चों, रात को आसमान में आपको क्या-क्या दिखाई देता है? चांद दिखाई देता है, बहुत सारे तारे दिखाई देते हैं।
तो बच्चों, इस पाठ के अंत में जो प्रश्न उत्तर हैं वो मैंने आपको इन कंटेंट में डाले हैं, मौखिक प्रश्न उत्तर। उनको आप अपनी लिखित पुस्तिका पर करेंगे, शब्दार्थ भी आप अपनी लिखित पुस्तिका पर ही लिखेंगे।